नमस्कार, मेरा नाम Nimil_Tiwari है और मैं आप सभी का ACHIEVERS ICS academy के इस यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि आप सभी कुशल मंगल होंगे। तो पिछले कुछ दिनों से हमने दर्शन शास्त्र का अध्ययन किया और दर्शन शास्त्र में मैंने आपको न्याय दर्शन से परिचित कराया था और न्याय दर्शन के हमने तीन टॉपिक को कम कवर किया। पहला क्या, प्रमा, दूसरा अप्रमा और तीसरा असत्य कार्यवाद। जैसे कि हम सभी को यह मालूम है कि सीजीपी जो CGPSC मुख्य परीक्षा है उसका अगर हम पेपर सिक्स को देखेंगे तो पेपर सिक्स मतलब जी एस फोर अगर आप देखते हो तो उसका जो भाग एक है वो हमारा दर्शन शास्त्र है। और उसी दर्शन शास्त्र के अगर आप सिलेबस को थोड़ा झांकोगे तो उसमें आपको वैशेषिक दर्शन भी दिखता है और जो वैशेषिक दर्शन है उसमें हमको एक टॉपिक मिलेगा जिसका नाम क्या है, परमाणुवाद। मैं आपको ये इसलिए बता रहा हूं क्योंकि आज का जो हमारा टॉपिक है वो वैशेषिक दर्शन है। आज हम वैशेषिक दर्शन से परिचित होंगे। कायदे से हमको पढ़ना चाहिए परमाणुवाद क्योंकि यही हमारा टॉपिक है। लेकिन परमाणुवाद को समझने से पहले बहुत जरूरी है इस दर्शन से हमको क्या होना, तो परिचित होना। तो आज का जो क्लास है वो इंट्रोडक्टरी क्लास है किसका, तो वैशेषिक फिलॉसफी का। तो चलिए हम चालू करते हैं आज का अध्ययन जो क्या है, तो वैशेषिक दर्शन पर है। आपको बहुत अच्छे से मालूम है कि जो वैशेषिक दर्शन है वो पूरक दर्शन है न्याय दर्शन का। मैंने कई बार अपने वीडियो लेक्चर में ये बता चुका है कि हमारे भारतीय दर्शन में, अगर मैं अपने भारतीय दर्शन को देखूंगा तो भारतीय दर्शन में छह ऐसे दर्शन हैं जिसको हम आस्तिक दर्शन का दर्जा देते हैं। इसको हमने आस्तिक दर्शन का दर्जा इसलिए दिया है क्योंकि ये सभी दर्शन वेदों की प्रामाणिकता को स्वीकार करते हैं। अगर मैं उन छह दर्शनों की बात करूंगा तो उन सभी छह दर्शनों को हम षड दर्शन बोलते हैं। उन षड दर्शन में दो दर्शन वेदों पर आधारित थे और चार दर्शन स्वतंत्र ग्रंथों पर आधारित थे। जो चार दर्शन स्वतंत्र ग्रंथों पर आधारित थे उनमें पहला क्या था, सांख्य। और सांख्य दर्शन को पूर्ण करने वाला जो दर्शन वो क्या है, तो योग दर्शन है। उसी प्रकार से स्वतंत्र ग्रंथों पर आधारित दो दर्शन और थे, उसमें एक का नाम क्या था, न्याय दर्शन। और ध्यान दीजिएगा, न्याय दर्शन को पूर्ण करने वाला जो दर्शन है वो कौन सा है, तो वैशेषिक दर्शन है। मतलब जो वैशेषिक दर्शन है वो पूरक दर्शन है किसका, न्याय दर्शन का। और चूंकि न्याय दर्शन एक आस्तिक दर्शन है तो इसीलिए जो वैशेषिक दर्शन है वो भी एक क्या है, तो आस्तिक दर्शन है। क्यों भी, क्योंकि ये भी वो दर्शन है जो वेदों की प्रामाणिकता को स्वीकार करता है। तो एक प्रमुख आस्तिक दर्शन कहलाता है कौन सा, तो वैशेषिक दर्शन। अब आपको ये ध्यान देना है कि हर एक दर्शन का एक प्रमुख ग्रंथ होता है।
एक प्रमुख सूत्र होता है और उस सूत्र को लिखने वाला ही उस दर्शन का क्या होता है? तो प्रणेता होता है। जिस प्रकार से न्याय दर्शन का जो सबसे प्रमुख ग्रंथ था वो क्या था? तो न्याय सूत्र था। और न्याय सूत्र के जो रचनाकार थे उनका नाम क्या था? तो महर्षि गौतम थे। इसलिए महर्षि गौतम को हमने न्याय सूत्र लिखने के कारण न्याय दर्शन का क्या कहा? तो प्रणेता कहा। उसी प्रकार से जो वैशेषिक दर्शन है, वैशेषिक दर्शन का भी अपना एक प्रमाणित ग्रंथ है जिसको हम बोलते हैं वैशेषिक सूत्र। और ये जो वैशेषिक सूत्र है, इस वैशेषिक सूत्र को लिखने वाले जो महर्षि है उनका नाम है महर्षि कणाद। महर्षि कणाद कौन है? तो महर्षि कणाद वो है जो खेतों में जाकर, खेतों से अन्न कणों को चुनकर वो अपने जीवन का निर्वाह करते थे। क्योंकि खेतों में जाकर खेतों से अन्न कणों को वो चुनते थे, तो उन अन्न कणों को चुनने के कारण इनका नाम क्या पड़ा? तो कणाद पड़ा। कणों से इनका नाम क्या पड़ा है? तो कणाद पड़ा है। हालांकि विद्वानों का यह मानना है कि ये जो कणाद है, इन कणाद का असल नाम उल्लुक है। तो हम ये बोल सकते हैं कि इनकी प्रणेता का जो कणाद है उनका असल नाम क्या है? तो उल्लुक। तो महर्षि उल्लुक ने इस दर्शन को क्या किया? प्रतिपादित किया। क्योंकि महर्षि उल्लुक ने इस दर्शन का को प्रतिपादन किया है, इसीलिए इस दर्शन को अलौकिक दर्शन भी कहा जाता है। मतलब कभी अगर आपसे ये पूछा जाए कि वो कौन सा दर्शन है जिसे अलौकिक दर्शन कहा जाता है, तो उस दर्शन को हम क्या बोलते हैं? तो वैशेषिक दर्शन। और क्यों कहा जाता है? क्योंकि हमको ये अच्छे से मालूम है कि वैशेषिक दर्शन के जो प्रणेता है वो महर्षि कणाद है, और महर्षि कणाद का जो असली नाम है वो क्या है? उल्लुक है। और उल्लुक के कारण इस दर्शन का नाम क्या है? तो अलौकिक पड़ा है। अब ये जो दर्शन है, इस दर्शन में हम किसकी बात करते हैं, क्या बात करते हैं? तो ध्यान दीजिए, इस ये दर्शन जो है ये व्याख्या करता है किसका? पदार्थ का। एक विशेष नामक पदार्थ का ये क्या करता है? व्याख्या करता है। तो विशेष नामक पदार्थ, तो उस विशेष से इस दर्शन का नाम क्या पड़ा? वैशेषिक पड़ा। मतलब विशेष नामक पदार्थ की व्याख्या से, उसकी मीमांसा से इस दर्शन का नाम क्या पड़ रहा है? तो वैशेषिक पड़ रहा है। मतलब इस दर्शन में हम क्या करने वाले हैं? पदार्थों की व्याख्या करने वाले हैं। जैसे न्याय दर्शन में भी हमने पदार्थों की व्याख्या की, हमने 16 पदार्थों की वहां पर व्याख्या किया था। उस 16 पदार्थों का हमने ज्ञान मीमांसी चर्चा किया था। लेकिन अब इन पदार्थों को हमको स्थापित करना है।
स्थापित क्यों करना है? तो आपको यह भी समझना होगा, क्योंकि जो वैशेषिक दर्शन है वो तत्वों की चर्चा करता है, और तत्व के रूप में हम यहां पर स्थापित करने वाले हैं किसको? परमाणुओं को। तो परमाणुओं को स्थापित करने के लिए हम चर्चा करने वाले हैं किसका? पदार्थों का। तो धीरे धीरे हम समझेंगे इस दर्शन को जब हम परमाणु की ओर बढ़ेंगे। अभी आपको यह समझना होगा कि ये जो दर्शन है, इस दर्शन का सरलीकरण करने के लिए एक व्यक्ति ने एक भाष्य लिखा है, और वो जो व्यक्ति है वो भी एक महर्षि है, और उनका नाम क्या है? तो प्रशस्त पाद। प्रशस्त पाद वो व्यक्ति है जिन्होंने वैशेषिक दर्शन पर अपना भाष्य लिखा है, और उनके उस भाष्य को हम बोलते हैं पदार्थ धर्म संग्रह। मैंने आपको बहुत अच्छे से बताया है पहले भी कि जो जैसे कोई भी जो जटिल रचना होती है, उन जटिल रचनाओं को सूत्रों में बद्ध किया जाता है, और उसी का जो सरलीकरण होता है वो भाष्य होता है। जैसे कि जो वेद है, वेद पद रूप में है, वेदों का सरलीकरण किसमें है? तो ब्राह्मण ग्रंथों में। मतलब हर एक वेद का अपना अपना क्या है? ब्राह्मण ग्रंथ। तो वेदों का जो सरलीकरण क्या है? ब्राह्मण ग्रंथ। उसी प्रकार से सूत्रों का जो सरलीकरण होता है वो क्या होता है? भाष्य होता है। और मैं देखेंगे कि अगर वैशेषिक दर्शन सूत्रों में बद्ध है और वो सूत्र को हम क्या बोल रहे हैं? तो वैशेषिक सूत्र है। तो उसी वैशेषिक सूत्र का जो सरलीकरण है वो एक भाष्य है, और उसका नाम क्या है? तो पदार्थ धर्म संग्रह। और इस पदार्थ धर्म संग्रह को लिखने वाले जो व्यक्ति है वो कौन है? तो प्रशस्त पाद है। मतलब प्रशस्त पाद वो व्यक्ति है जिन्होंने इस दर्शन का क्या किया? तो सरलीकरण किया है। अब मैंने आपको स्टार्टिंग से यह बताया कि ये जो दर्शन है, इस दर्शन को न्याय दर्शन का पूरक दर्शन माना जाता है। मतलब न्याय दर्शन को पूर्ण करने वाला जो दर्शन है वो कौन सा है? तो वैशेषिक दर्शन है। लेकिन कई विद्वानों का यह मानना है, कई विद्वान ये मानते हैं कि न्याय दर्शन से भी पुराना दर्शन क्या है? तो वैशेषिक है। तो अगर न्याय दर्शन से भी पुराना दर्शन वैशेषिक है तो आपको ये समझ में आना चाहिए कि वैशेषिक दर्शन का जो पूरक दर्शन क्या कहलाएगा? न्याय दर्शन कहलाएगा। लेकिन कई विद्वानों का यह भी मानना है कि ये दोनों दर्शन आपस में क्या है? तो पूरक है। आपस में पूरक इसलिए है कि, कि ये दोनों दर्शन एक दूसरे पर निर्भर है। एक के अभाव में दूसरे की व्याख्या करना असंभव है। क्यों है? तो कारण ये है जो दर्शन शास्त्र है, दर्शन शास्त्र को हमने दो भागों में बांटा है, एक क्या तो ज्ञान मीमांसा और एक क्या तो तत्व मीमांसा। लेकिन अगर मैं भारतीय दर्शन की बात करता हूं तो भारतीय दर्शन को हम तीन भाग में देखते हैं, एक ज्ञान मीमांसा, एक तत्व मीमांसा, एक आचार मीमांसा। आचार मीमांसा को हम मूल्य मीमांसा भी कहते हैं, जिसमें हम मोक्ष के बारे में बात करते हैं, क्योंकि भारतीय दर्शन में सभी दर्शन ऐसे दर्शन हैं जहां पर मोक्ष की अवधारणा है, जिसको मूल्य मीमांसा या आचार मीमांसा कहते हैं। और हमको ये भी मालूम है कि जो भारतीय दर्शन है वो तत्व मीमांसा से ज्ञान मीमांसा की ओर जाता है और ज्ञान मीमांसा से आचार मीमांसा की ओर जाता है। वहीं जो पश्चात दर्शन है वो ज्ञान मीमांसा से तत्व मीमांसा की ओर जाता है। अब यहां पर जो न्याय दर्शन है, न्याय दर्शन में ज्ञान मीमांसा ही चर्चा होता है, तभी तो हम प्रमाण शास्त्र को क्या करते हैं, स्थापित करते हैं। न्याय दर्शन में जो प्रमाण शास्त्र है वो प्रमाण शास्त्र न्याय दर्शन का ज्ञान मीमांसा है, न्याय दर्शन का वो एपिस्टेमोलॉजी है। और वही जो न्याय दर्शन का जो तर्क शास्त्र है, जो तर्क शास्त्र है वो न्याय दर्शन का मूल्य मीमांसा है, उसका वो एक्सियोलॉजी है। तो न्याय मीमांसा क्या कर रहा है, तो जो न्याय दर्शन क्या कर रहा है, ज्ञान मीमांसी चर्चा कर रहा है और मूल्य मीमांसा चर्चा कर रहा है। लेकिन इस ज्ञान मीमांसी चर्चा वो किसका करेगा, तत्वों का तो करेगा, तो पहले तत्वों को तो स्थापित करना है। तो नहीं, इसी तत्व को स्थापित करने वाला, इसी तत्व को प्रतिपादित करने वाला जो दर्शन है वो क्या है, तो वैशेषिक दर्शन है। इसलिए मैं यहां पर यह बोल रहा हूं कि जो वैशेषिक दर्शन का जो उद्देश्य है वो तत्व शास्त्र को प्रतिपादित करना है, और इसी तत्वों को आधार बनाकर ज्ञान मीमांसी चर्चा करने के लिए प्रमाण शास्त्र और तर्क शास्त्र को प्रतिपादित करने वाला जो दर्शन वो क्या है, तो न्याय दर्शन। इसीलिए ये दोनों दर्शन आपस में क्या है, पूरक है। दोनों दर्शन, अगर दोनों दर्शन में एक दर्शन का भी अभाव होता है तो समझ लीजिए कि अगले दर्शन की व्याख्या करना लगभग क्या हो जाएगा, तो असंभव हो जाएगा। तो इसीलिए ये दोनों दर्शन एक दूसरे दर्शन के क्या है, तो पूरक दर्शन है। जहां पर न्याय दर्शन का मूल उद्देश्य प्रमाण शास्त्र और तर्कशास्त्र को प्रतिपादित करना है, वहीं जो वैशेषिक दर्शन है वो तत्वशास्त्र को प्रतिपादित करता है। अब, अब मैं थोड़ा आगे बढ़ जाता हूं। अब ये ध्यान दीजिए, अगर मैं बात कर रहा हूं किसकी, वैशेषिक दर्शन की, तो वैशेषिक दर्शन में आपको एक चीज और समझना होगा, वो क्या है कि वैशेषिक दर्शन में न्याय दर्शन से ठीक विपरीत, जैसे न्याय दर्शन में हम प्रमाणों की बात करते हैं, ज्ञान का जो साधन है वो हम प्रमाण कहे हैं, तो ज्ञान का साधन प्रमाण वैशेषिक दर्शन में भी कहा जाता है, लेकिन दोनों में अंतर ये है कि जो न्याय दर्शन है वो चार प्रकार के प्रमाणों की बात करता है, चार स्वतंत्र प्रमाणों को स्वीकारता है। और वो चार जो स्वतंत्र प्रमाण है वो क्या है? तो प्रत्यक्ष है, दूसरा अनुमान है, तीसरा शब्द है और चौथा उपमान है। लेकिन यहां पर जो वैशेषिक दर्शन है, वैशेषिक दर्शन न्याय दर्शन से विपरीत सिर्फ दो प्रमाण को ही स्वतंत्र मानता है। और वो जो दो प्रमाण जो कि स्वतंत्र है वो क्या है? तो प्रत्यक्ष और दूसरा क्या? अनुमान। प्रत्यक्ष और अनुमान के बाद जो उपमान और शब्द है, उपमान और शब्द प्रमाण को वैशेषिक दर्शन प्रत्यक्ष और अनुमान में ही समाविष्ट मानता है। मतलब यहां पर शब्द और उपमान को जो वैशेषिक दर्शन है वो स्वतंत्र प्रमाण नहीं स्वीकारता। तो ये एक मेजर डिफरेंस है किसके बीच में? न्याय दर्शन और वैशेषिक दर्शन में। तो आप ये बता पाओगे कि न्याय दर्शन अगर प्रमाण शास्त्र का चर्चा करता है, न्याय दर्शन ज्ञान का साधन प्रमाणों को मानता है, तो प्रमाणों की व्याख्या करते हुए उसने चार प्रमाण के बारे में बताया है। क्या क्या? प्रत्यक्ष, अनुमान और उपमान और शब्द, और इन चारों प्रमाण को स्वतंत्र प्रमाण का संज्ञा दिया है। वहीं जो वैशेषिक दर्शन है, वैशेषिक दर्शन भी ज्ञान का साधन प्रमाणों को मानता है और प्रमाणों को मानते हुए उसने सिर्फ दो ही प्रमाणों को स्वतंत्र स्वीकारा है, और वो दो प्रमाण क्या है? तो प्रत्यक्ष है और दूसरा क्या है? अनुमान है। और बाकी जो अन्य दो प्रमाण कौन कौन? उपमान और शब्द को उसने प्रत्यक्ष और अनुमान में ही समाविष्ट कर दिया है। तो एक ये मेजर डिफरेंस है किसके बीच में? तो ये डिफरेंस है वैशेषिक दर्शन और न्याय दर्शन में। तो इस प्रकार से हम ये बोल सकते हैं कि ये दोनों दर्शन प्रमाण शास्त्र का चर्चा करता है, जिसमें न्याय दर्शन भी करता है और वैशेषिक भी करता है। लेकिन वैशेषिक दर्शन का जो मूल उद्देश्य है वो क्या है? तो तत्व शास्त्र को प्रतिपादित करना है, ये आपको ध्यान देना है। मतलब हम अंततः क्या करने वाले हैं? हम अंततः तत्व शास्त्र का ही यहाँ पर मीमांसा करने वाला है। अब इस दर्शन के अर्थ को समझने का हम क्या करेंगे? तो प्रयास करेंगे। ध्यान दीजिएगा, जो वैशेषिक दर्शन है, वैशेषिक दर्शन में जो वैशेषिक शब्द है, उस वैशेषिक शब्द का जो अभिप्राय है, जो वैशेषिक शब्द का अगर मैं क्या बोलूं तो अभिप्राय क्या है? तो विशेष पदार्थ से है। तो मतलब यहां पर क्या बोल रहा हूं मैं? विशेष पदार्थ की बात कर रहा हूं। तो विशेष पदार्थ में जो विशेष है उसी विशेष से यहां पर क्या बना है? तो वैशेषिक बनता है। अब ये विशेष पदार्थ क्या है ये आप समझ लीजिए।
यहाँ जो विशेष पदार्थ है उस विशेष पदार्थ को आप समझिए। पदार्थ वो होता है जिसका नामकरण हो सकता है, मतलब ऐसा वस्तु, ऐसा जिसका नामकरण हो सके उसको हम क्या बोलेंगे, पदार्थ बोलेंगे। इसको अगर मैं व्यापक अर्थ में आपको समझाऊं तो एक ऐसा पद जिसका कुछ अर्थ निकले, ऐसा पद जिसका कुछ अर्थ निकले उसको हम क्या बोलेंगे, पदार्थ बोलेंगे। और वही अगर पदार्थ विशेष होगा तो उसको हम क्या बोलेंगे, विशेष पदार्थ। तो यहाँ पर जो वैशेषिक दर्शन है वो इन्हीं विशेष पदार्थों की व्याख्या करता है। वो ऐसे पदार्थों का व्याख्या करना चाहता है जिसका, जिसके पद का कुछ ना कुछ क्या निकले तो अर्थ निकले। तो ध्यान दीजिए, क्योंकि हम यहाँ पर पदार्थों की व्याख्या कर रहे हैं तो प-, प-, जो पदार्थों की व्याख्या करने के कारण, उसकी चर्चा करने के कारण ये जो दर्शन है, इस दर्शन को हम पदार्थ शास्त्र भी कहते हैं। ये जो पदार्थ है, इस पदार्थ के अंदर इस दर्शन ने विश्व की वास्तविक वस्तुओं की चर्चा की है। यह दर्शन पदार्थ के रूप में तत्व की मीमांसा करता है, इसीलिए इस दर्शन को तत्व शास्त्र भी कहा जाता है। अब ध्यान दीजिए, जो न्याय दर्शन था, जिस प्रकार से न्याय दर्शन ने परमाणु को साधन मानकर ज्ञान की मीमांसा किया, उसने मोक्ष की प्राप्ति के लिए तत्व ज्ञान के वास्तविक रूप को समझने की कोशिश की। उसी प्रकार से जो वैशेषिक दर्शन है, वैशेषिक दर्शन का भी जो उद्देश्य है वो मोक्ष, वो मोक्ष को समझना है, उसका जो लक्ष्य है वो मोक्ष की प्राप्ति है। और मोक्ष की प्राप्ति के लिए तत्व ज्ञान के वास्तविक स्वरूप को समझना यहाँ पर क्या है तो आवश्यक है। और उस वास्तविक स्वरूप को समझने के लिए, उस ज्ञान के वास्तविक स्वरूप को समझने के लिए, उस तत्वों को समझने के लिए, तत्व ज्ञान को समझने के लिए इस दर्शन में सात पदार्थों की व्याख्या की गई है। जिस प्रकार से न्याय दर्शन में हमने छह पदार्थों की व्याख्या की थी, उसी प्रकार से जो हमारा वैशेषिक दर्शन है उसमें हमने कुल मिलाकर सात पदार्थों की यहाँ पर क्या किया है तो व्याख्या किया है। और ये जो सात पदार्थ है वो क्या है तो ध्यान दीजिएगा, इन सात पदार्थों को हमने दो वर्गों में बांटा है, एक क्या तो एक भाव और दूसरा क्या तो अभाव। तो भाव और अभाव में हमने इन सात पदार्थों की क्या की तो व्याख्या किया। अब ये ध्यान दो, यहाँ पर अगर मैं बात कर रहा हूँ क्या पदार्थों की, तो पदार्थों में मैंने क्या बात किया भाव का। तो जो भाव है उन भाव पदार्थों की जो संख्या है वो कुल मिलाकर कितने हैं तो छह है। तो न्याय दर्शन में कुल मिलाकर सोलह पदार्थों का व्याख्या किया जाता है, उसी प्रकार से वैशेषिक दर्शन में कुल मिलाकर सात पदार्थों की व्याख्या की गई है। और उन सात पदार्थों में आपने यहाँ ध्यान दिया है कि उन सात पदार्थों में, में छह ऐसे पदार्थ है जिसको हम क्या बोलते हैं भाव पदार्थ, मतलब अभाव पदार्थ की संख्या कितनी है तो एक ही है।
अब अगर मैं बात कर रहा हूं क्या छह भाव पदार्थ है, तो वो छह भाव पदार्थ क्या है? तो पहला द्रव्य है, दूसरा गुण है, तीसरा कर्म है, चौथा सामान्य है, छठवा पांचवा विशेष है और छठवां क्या है तो समवाय है। हमको इसको इतना डिटेल में नहीं पढ़ना, लेकिन फिर भी मैं ये कोशिश करूंगा कि थोड़ा बहुत मैं आपको इसका जानकारी दे सकूं। तो इस प्रकार से अगर आपसे कहीं पूछे कि पदार्थों की संख्या कितनी है वैशेषिक में, तो सात है। उन्हें कितने वर्गों में बांटा गया है, तो दो वर्गों में। पहले क्या भाव और दूसरा क्या अभाव। भाव में पदार्थों की संख्या कितनी है, तो छह है। और वो छह पदार्थ क्या है, तो पहला द्रव्य है, दूसरा क्या है गुण है, तीसरा क्या है कर्म है, चौथा क्या है सामान्य है, पांचवा क्या है तो विशेष है और छठवां समवाय। द्रव्य को इंग्लिश में बोलते हैं सब्सटेंस, गुण मतलब क्वालिटी, कर्म मतलब एक्शन, सामान्य मतलब जनरल, विशेष मतलब पर्टिकुलर और समवाय मतलब इनहेरेंस। अब हम क्या करेंगे, अब हम एक एक करके इन पदार्थों की व्याख्या करने की कोशिश करेंगे। और इन सभी पदार्थों में जो सबसे पहला पदार्थ है वो क्या है, तो द्रव्य है। तो ध्यान दीजिएगा, वैशेषिक दर्शन में जो सबसे पहला जो पदार्थ है उसको हम क्या बोलते हैं, तो द्रव्य बोलते हैं। अब द्रव्य क्या है? द्रव्य के बारे में ऐसा कहा जाता है कि द्रव्य जो है वो ये दोनों जो आपके पदार्थ है, क्या क्या, गुण और कर्म, गुण और कर्म जो है इस इस पदार्थों का जो कारण है वो क्या है, तो द्रव्य है। मतलब आपको ये समझना होगा कि जो द्रव्य है, द्रव्य एक ऐसा पदार्थ है इस दर्शन में जो दो अन्य पदार्थों का क्या है, आधार है। मतलब द्रव्य के बिना गुण और कर्म की कल्पना करना क्या है, तो असंभव है। गुण और कर्म दोनों वो पदार्थ है जो द्रव्य में ही संवेत है। मतलब इनका जो अस्तित्व, इनका अस्तित्व नहीं होगा अगर द्रव्य नहीं होगा। तो आप ये बोल सकते हो कि गुण और कर्म यहाँ स्वतंत्र अस्तित्व नहीं रखते, इन दोनों का जो आधार है वो क्या है, तो द्रव्य है। तो ऐसा माना जाता है कि जो द्रव्य है वो उपादान कारण है किसका, गुण और कर्म का। तो गुण और कर्म का जो उपादान कारण है, मतलब जो मटेरियल कॉज है, जो समवाय कारण है, वो क्या है, तो द्रव्य है। तो द्रव्य इन दो का क्या है, तो आधार है। हालांकि जो सामान्य है, सामान्य के बारे में भी ऐसा कहा जाता है कि सामान्य भी निहित है किसमें, तो द्रव्य में। मतलब सामान्य भी जो है वो किसके अंतर्गत आता है, तो द्रव्य। मतलब अन्य पदार्थों का, अन्य पदार्थों का जो आधार है वो क्या है, द्रव्य है। इसीलिए तो मैं ये बोल रहा हूं कि द्रव्य इस दर्शन का प्रथम क्या है, तो पदार्थ है। और ये एक मटेरियल कॉज है, ये एक उपादान कारण है, ये एक समवायी कारण है अन्य किनका, तो पदार्थों का।
अब अगर मैं बात करूं क्या द्रव्य की, तो द्रव्यों की जो संख्या है वो यहाँ कहा गया कितना, तो छह। तो छह प्रकार के क्या होते हैं, तो द्रव्य होते हैं। ये छह द्रव्य क्या है, तो छह द्रव्य में जो पहला द्रव्य है उसको बोलते हैं क्या, अर्थ। अर्थ मतलब क्या, पृथ्वी। पृथ्वी के अलावा जो दूसरा है वो क्या है, तो अग्नि। अग्नि मतलब क्या, तो आप बोल सकते हो फायर इंग्लिश में। मैं यहाँ पे इंग्लिश में लिख रहा हूँ तो यहाँ ध्यान दीजिएगा। अर्थ मतलब पृथ्वी, फायर मतलब क्या, अग्नि। अग्नि के बाद क्या आएगा, तो एयर। एयर मतलब क्या आपका वायु। एयर के बाद क्या आएगा, तो वाटर। वाटर मतलब क्या आपका जल, ठीक है। तो पृथ्वी, जल, वायु, अग्नि, और उसके बाद क्या आता है, तो आकाश। आकाश मतलब क्या है, तो ईथर। ईथर मतलब स्पेस, जहां आपको जो जगह मिला है। तो छः में जो मैं छः बोल रहा हूँ, एक्चुअली छः से संख्या नहीं होगी, इसकी संख्या नौ होगी, I am sorry. तो कुल मिलाकर यहाँ पर जो द्रव है, द्रवों की जो संख्या वो कितनी है, तो नौ है। नौ में मैंने आपको ये पांच बताया क्या, earth, fire, air, water, ether. Earth मतलब पृथ्वी, फायर मतलब अग्नि, एयर मतलब वायु, वाटर मतलब जल और ईथर मतलब आकाश। तो आकाश, जल, वायु, अग्नि और पृथ्वी, इन पांच पदार्थ को हम पंच महाभूत भी बोलते हैं। ऐसा कहा जाता है कि इन्हीं पांच पदार्थों के संयोग से पृथ्वी का क्या हुआ है, तो निर्माण हुआ है, सृष्टि की क्या हुई, तो रचना हुई है। तो ये क्या है, तो ये पांच, ये हमारे क्या है, तो पदार्थ है। वही अगर मैं बात करूं क्या और बाकी तीन की, तो तीन में एक क्या आएगा, दिक आएगा। क्या बोलो, दिक। तो एक क्या आपका दिक है। दिक के बाद क्या है, तो काल। दिक के बाद क्या आएगा, काल। तो एक क्या है, दिक है। दिक के बाद क्या है, काल। काल के बाद क्या है, तो आत्मा। और आत्मा के बाद क्या आएगा, तो मन आएगा। तो यहाँ दिक क्या है, तो दिक यहाँ पर स्पेस है, काल यहाँ पर टाइम है, आत्मा यहाँ पर क्या है, तो सेल्फ सोल है, और मन यहाँ पर क्या है, तो माइंड। तो इस प्रकार से कुल मिलाकर जो द्रव है, द्रवों की जो संख्या है वो कुल मिलाकर यहाँ कितनी है, तो नौ है। और वो नौ द्रव यहाँ पर क्या क्या है, तो पृथ्वी, अग्नि, वायु, जल, आकाश, दिक, काल, आत्मा, मन। जहां इन नौ में से जो प्रारंभ के जो पांच है वो पांच हमारे पंच महाभूत कहलाते हैं, और इन्हीं पंच महाभूतों से निर्मित है क्या, सृष्टि। तो सृष्टि का जो निर्माण है वो इन पंच महाभूतों से होता है। और इन सभी पंच महाभूतों का, इन सभी का अपना अपना क्या होता है, तो एक गुण होता है, एक विशिष्ट गुण होता है। मैं बताया था कि जो गुण है और जो कर्म है ये दोनों निहित है किसमें, द्रव्य में। तो इन सभी का अपना अपना क्या गुण है। जैसे कि जो पृथ्वी है, पृथ्वी का जो विशेष गुण है वो क्या है, तो गंध है। तो गंध जो है वो पृथ्वी के अंश में मिलता है, इसलिए इसका जो पृथ्वी का जो विशेष गुण क्या है, तो गंध है। इसके बाद जल का जो विशेष गुण वो रस है।
वायु का जो विशेष गुण वो क्या है? स्पर्श। अग्नि का जो विशेष गुण क्या है? तो रूप है। और वहीं आकाश का जो विशेष गुण वो क्या है? शब्द है। मतलब हम ये कह सकते हैं कि जिस भूत के विशेष गुणों का ज्ञान जिस इंद्रिय से होता है वह इंद्रिय उसी भूत में निर्मित होता है। मतलब आप ध्यान दो, अगर मैं बात कर रहा हूं क्या रस की, तो रस का जो, जो रस अगर एक विशेष गुण है किसका, तो जल का, तो इसका जो अनुभव किस इंद्रिय से होता है? तो जीभ से। तो जीभ ही इस इंद्रिय का क्या है? तो निर्माता, इस भूत का क्या है? तो निर्माता है। जिसमें मैं बोल रहा हूँ क्या आँख, आँख में, आँख से आप आ, किसका अनुभव कर सकते हो? रूप का। तो रूप जो है वो किसका गुण है? अग्नि का। तो अग्नि जो भूत है उसका, उससे निर्मित क्या है? तो आँख है। तो इस प्रकार से पृथ्वी जो है, इस संपूर्ण पृथ्वी जो है, इन सभी पंच महाभूतों से क्या है? निर्मित है। और इन पंच इन सभी पंच महाभूतों का अपना अपना क्या है? तो गुण है। अच्छा, आपको यहाँ पर यह भी ध्यान देना होगा कि अगर मैंने पंच महाभूतों की बात की है तो पंच महाभूतों में जो चार महाभूत है, जिसमें क्या क्या आता है? तो एक अग्नि, एक पृथ्वी, जल और वायु। यही जो चार ऐसे महाभूत है जो कि परमाणु युक्त है। मतलब मैं बोल रहा हूँ कि भाई, भाई अगर सृष्टियों, सृष्टि का निर्माण अगर परमाणु से हुई है तो इन चार परमाणु से ही सृष्टि का निर्माण हुआ है, ऐसा मानना किसका है? तो वैशेषिक दर्शन का। वैशेषिक दर्शन का यह मानना है कि जो आकाश है, आकाश परमाणु रहित है, आकाश में परमाणु पर, परमाणु का अभाव है। कारण क्या है? तो कारण ये मानिए, जो चार महाभूत है, पृथ्वी, जल, वायु और अग्नि, इन चारों महाभूतों के बारे में ये कहा जाता है कि इनका हम प्रत्यक्षीकरण कर सकते हैं, लेकिन जो आकाश है उस आकाश का हम प्रत्यक्षीकरण नहीं कर सकते। आकाश का सिर्फ हम अनुमान कर सकते हैं। तो इसीलिए आकाश को हमने अलग रखा है। आकाश में वो, आकाश का वो भौतिक गुण नहीं है जिसके कारण सृष्टि का क्या हो, निर्माण हो, क्योंकि आकाश में परमाणुओं की संख्या, जो परमाणु जो है वो वहाँ पर नहीं है, परमाणुओं को वहाँ पर क्या है, अभाव है। तो आकाश परमाणु रहित है, लेकिन जो परमाणु युक्त है वो क्या है, तो चार महाभूत। इसी चार, चार महाभूतों से जो निर्मित है वो क्या है, तो सृष्टि। आगे चलकर जब हम थ्योरी ऑफ, जब हम, जब हम ये पढ़ेंगे कि जो सृष्टि का निर्माण कैसे हो, जो सृष्टिवाद इनका जो फिलॉसफी है, जो विचारधारा है किसका, वैशेषिक दर्शन में, तो हम ये जानेंगे कि इन इन्हीं चार परमाणुओं से निर्मित है क्या, तो सृष्टि है। अब आगे ध्यान दीजिए, जो अगला था मैं बताया था कि भाई द्रव का जो अगला प्रकार है वो क्या है, तो एक दिक है। दिक शब्द, शब्द समझिए, दिक मतलब क्या है, तो काल होता है।
दिक के बारे में एक सामान्य भाषा में ये बता सकता हूं कि दिक जो है वो संसार की सभी वस्तुओं को आश्रय प्रदान देता है। मतलब अगर दिक नहीं होता, स्पेस नहीं होता, तो जो संसार की जितनी भी जो वस्तु है वो सभी वस्तु एक दूसरे के अंदर प्रविष्ट हो जाती। मतलब सभी का स्वतंत्र सत्ता हमको नहीं दिखता रहता, अस्तित्व उनका हमको नहीं दिखता रहता। तो यहाँ पर जो वस्तुएं हैं, अगर वस्तुएं अपने अपने जगह में अगर विद्यमान है तो सभी वस्तुओं को वो जगह, वो स्पेस, वो प्लेस, आ, वो आश्रय प्रदान करने वाला जो यहाँ पर द्रव्य है वो क्या है तो दिक है। हालांकि दिक भी अदृश्य है, दिक का सिर्फ और सिर्फ हम अनुमान कर सकते हैं, उसका प्रत्यक्षीकरण नहीं कर सकते। अगला क्या है तो काल है। काल भी आपको मालूम है। काल आ, हम ये बोल सकते हैं कि जितने जो वस्तु है या संसार में जो परिवर्तन होता है तो परिवर्तन का जो कारण है वो क्या है तो काल है। जैसे भूत, वर्तमान, भविष्य, पहले, बाद, प्राचीन, नवीन, तो ये सब परिवर्तन है। तो इन सभी परिवर्तन का जो कारण है वो यहाँ पर क्या है तो काल है। काल का भी प्रत्यक्षीकरण नहीं हो सकता, इसका भी हम सिर्फ और सिर्फ क्या कर सकते हैं तो अनुमान कर सकते हैं। तो इस प्रकार से ये भी एक द्रव्य का क्या था तो प्रकार था। अगला क्या है तो मन है। मन क्या है तो ये जान लीजिए। वैशेषिक दर्शन मन को एक इंटरनल सेंस ऑर्गन माना है। ये भी अदृश्य होता है। ये ज्ञान जो, ये ज्ञान को आ, मतलब ज्ञान को समझने के लिए ये सहायक होता है। मतलब इनका ये मानना है कि जिस प्रकार जो बाहिर वस्तु के ज्ञान के लिए बाहिर इंद्रियों का सत्ता हमको मानना पड़ता है। बाहिर इंद्रिय क्या, आंख, नाक, मुंह, इनके अनुभव से ही तो हमें हमें बाहरी वस्तु का अनुभव होता है। तो जिस प्रकार से बाहिर वस्तु के ज्ञान के लिए इंद्रियों की सत्ता माननी पड़ती है, उसी प्रकार से आत्मा, सुख दुख या जितने जो आंतरिक व्यापार हैं, उन आंतरिक व्यापारों को समझने के लिए एक आंतरिक इंद्रियों की भी आवश्यकता होती है। और यही जो आंतरिक इंद्रियां हैं ये हमारा क्या है तो मन है। तो ये क्या हो गया आपका एक प्रकार किसका, द्रव्य का। अगला क्या है तो आत्मा। आत्मा क्या है तो आत्मा एक सामान्य बात समझिए, आत्मा को वैशेषिक दर्शन ने चैतन्य का आधार माना है और आत्मा को दो प्रकार से बांटा है, एक जीवात्मा, एक परमात्मा। जीवात्मा जिसमें सीमित चेतना होती है और परमात्मा जिसमें असीमित चेतना होती है। यहाँ ध्यान दीजिएगा, जो जो परमात्मा है, परमात्मा को ईश्वर माना गया है, परमात्मा को सृष्टि का क्या माना गया है तो निर्माता माना गया है, निमित्त कारण माना गया है। हालांकि देखिए हमारे जो टॉपिक में परमाणुवाद है, लेकिन मैं बस एक आपको परिचय दे रहा हूं इस दर्शन से, तो मैं बहुत डीप में नहीं जाने वाला यहाँ पर। तो इस प्रकार से ये कुल मिला के नौ क्या थे प्रकार थे किसके, द्रव्य के। ठीक है, अगला जो भाव पदार्थ वो क्या है, गुण। गुण मैं आपको पहले ही बता चुका था कि गुण जो है वो पहले से ही निवास करता है किसमें, द्रव्य में। गुण को अकेला नहीं पाया जा सकता।
और याद रखना गुण जो है वो गुणों से भी क्या है तो शून्य है। अगर मैं बात करूं क्या द्रव्य की, तो द्रव्य के दो रूप होते हैं। द्रव्य का एक रूप है सक्रिय, द्रव्य का दूसरा रूप है क्या निष्क्रिय। तो द्रव्य का जो निष्क्रिय रूप है वही यहाँ पर क्या है तो गुण है। तो गुण में, गुण को हम क्या बोलेंगे, गुण द्रव्य का क्या है निष्क्रिय क्या है तो क्या है तो रूप है। गुण में गति का अभाव है, गुण में ना संयोग है और ना ही क्या है तो विभाग है। ठीक है, तो इस प्रकार से अब ये समझिए सामान्य भाषा में कि गुण वह है जो द्रव्य में संवेत है, जो गुणों से शून्य है, जो कर्म से शून्य है, जो संयोग और विभाग का साक्षात कारण नहीं है, जो अपने कार्य का असमवायी कारण है। मतलब गुण जो है वो कार्य का असमवायी कारण बस है, लेकिन वो द्रव्य का निष्क्रिय क्या है तो रूप है। या देखिए जो गुण है, गुणों की जो संख्या है वो 24 होती है किसमें, वैशेषिक दर्शन में। वैशेषिक दर्शन में जो 24 जो गुण है, इन 24 गुणों के संबंध में जानकारी हमें प्रशस्त पाद के द्वारा मिलता है। और वो क्या है तो पहला रूप, पहला क्या है तो रूप, स्वाद, स्पर्श, गंध, शब्द, ये पांच जो गुण है ये पंच महाभूतों का है, ये मैं आपको पहले बता चुका हूँ। उसके बाद क्या है तो संयोग और विभाग, संयोग कंजक्शन, विभाग क्या डिसजंक्शन, मतलब परमाणुओं का आपस में जुड़ना संयोग है तो टूटना क्या है तो विभाग है। मतलब सृष्टि का निर्माण क्या है तो संयोग है, लेकिन सृष्टि में जो प्रलय हो रहा है, जो विनाश, वो क्या है तो विभाग है। अगला क्या दूरत्व, दूरत्व क्या है अपरत्व, दूरत्व मतलब दूर जाना, अपरत्व मतलब पास आना। फिर क्या तो, तो, तो आपका पृथकत्व, पृथकत्व मतलब टूटना। अगला क्या है तो परिमाण, परिमाण के बाद क्या है बुद्धि, बुद्धि के बाद क्या है सुख, सुख के बाद क्या है दुख, दुख के बाद क्या है इच्छा, इच्छा के बाद क्या है द्वेष, द्वेष के बाद क्या है तो प्रयज्ञ, प्रयज्ञ के बाद क्या है तो गुरुत्व, गुरुत्व के बाद क्या है तो द्रवत्व, द्रवत्व के बाद क्या है तो स्नेह, स्नेह के बाद क्या है तो संस्कार, संस्कार के बाद क्या है तो संख्या, संख्या के बाद क्या है धर्म, और धर्म के बाद क्या है तो अधर्म। तो ये कुल मिला के 24 क्या है तो हमारे गुण हैं। तो इन 24 गुणों की मैं व्याख्या करता अगर ये हमारे टॉपिक में होती, लेकिन ये हमारे टॉपिक में नहीं है, तो बस आप ये 24 गुणों को लिख लीजिए सुनकर, ठीक है, ये आपको याद रहना चाहिए। लेकिन मुझे लगता है कि आप नहीं भी याद करोगे तो कोई बात नहीं है, क्योंकि हमारे CGPSC मुख्य परीक्षा में सिर्फ हमें परमाणुवाद पढ़ना है और थोड़ा बहुत जानकारी लेना है किसका, तो वैशेषिक दर्शन का, ठीक है। चलिए, तो ये कुल मिला के जो गुणों की संख्या बस आप याद रख लो कि गुणों की संख्या कितनी है तो 24 है, और गुण जो है वो क्या है, निष्क्रिय रूप है किसका, द्रव्य का, ठीक है। अगला क्या है तो अगला आता है क्या, कर्म। तो ध्यान दीजिएगा जिस प्रकार से द्रव्य जो है, द्रव्य के दो रूप है, एक निष्क्रिय और एक सक्रिय। तो द्रव्य का जो सक्रिय रूप है वो क्या है तो कर्म है। कर्म वो है जो द्रव्य का गतिशील व्यापार है।
जो कर्म भी किसमें निवास करता है तो द्रव्य में करता है। तो बस आपको ये ध्यान दीजिए, कर्म जो है वो निष्क्रिय रूप है किसका, तो द्रव्य का। तो कर्मों के द्वारा ही जो एक द्रव्य दूसरे द्रव्य में क्या होता है तो संयोग होता है। तो याद रखिए, जो कर्म को संयोग और विभाग इन दोनों का कारण माना जाता है। अगर संयोग हो रहा है और विभाग हो रहा है, सृष्टि हो रहा है और प्रलय हो रहा है, तो इन दोनों का जो कारण है वो क्या है तो कर्म है। तो कर्म वो है जो द्रव्य में संवेत है, वो है जो गुण से शून्य है, लेकिन जो संयोग और विभाग का क्या है तो साक्षात कारण है, और ये द्रव्य का सक्रिय क्या है तो रूप है। क्या? कर्म। तो गुण निष्क्रिय रूप है और यहाँ पर जो सक्रिय रूप है वो क्या है तो कर्म है। ये आपको याद रखना है अच्छे से। अगला क्या है तो सामान्य। सामान्य समझ लीजिए, सामान्य इसको ऐसे समझिए, सामान्य जो चौथा पदार्थ है यहाँ पर, सामान्य वह पदार्थ है जिसके कारण एक ही प्रकार के विभिन्न व्यक्तियों को एक जाति के अंदर रखा जाता है। जैसे कि उदाहरण आप देख लो, जैसे श्याम है, रवि है, राम है, मनोज है, ठीक है, अब्दुल है, तो इस ये सभी मनुष्य हैं, लेकिन सभी मनुष्य अलग-अलग मनुष्य हैं। तो ये अलग होने के बावजूद, इनकी भिन्नताओं होने की भिन्नता होने के बावजूद इन सभी को हमने मनुष्य का दर्जा दिया है, एक ही जाति में हमने क्या किया है इसको तो रखा है। तो जो सामान्य है वो जातिवाचक शब्द का सूचक होता है। जैसे कि संसार में जितने भी जो गाय हैं उन सभी गायों को हमने गाय के वर्ग में रखते हैं। जितने भी जो बिल्लियां हैं उन बिल्लियों को हमने बिल्ली के वर्ग में रखा है, तो वो क्या है तो सामान्य है। क्लियर है? ठीक है। तो सामान्य क्या कर रहा है तो वस्तुओं को समानता प्रस्तावित कर रहा है। वही अगला क्या है तो अगला हम देखते हैं क्या तो विशेष। तो विशेष जो है वो सामान्य से ठीक उल्टा है। विशेष क्या करता है? विशेष वो नित्य द्रव्य होता है जो आ, जो एक वस्तु को दूसरे वस्तु से अलग करके उसके गुणों को वो अगले को पहचान, मतलब उसको पहचान का क्या देता है तो रूप देता है। मतलब विशेष क्या करेगा कि पर्टिकुलर एक व्यक्ति को, मतलब अगर दो व्यक्ति, मतलब एक जाति है, मतलब एक मान लो मनुष्य एक वर्ग है, तो मनुष्य वर्ग के अंदर में राम है, रहीम है, मोहन है, तो इन सबको अलग-अलग से पहचान कराने का जो काम करता है वो कौन करता है तो विशेष करता है। ये भी एक क्या है तो एक पदार्थ है, भाव पदार्थ है किसका, वैशेषिक दर्शन का। अगला क्या है समवाय। समवाय मैं आपको न्याय दर्शन में समझाया था। समवाय एक प्रकार का संबंध है जिसके कारण दो पदार्थ एक दूसरे में संवेत रहते हैं। मतलब जैसे कि मान लो मटका है तो मटका का मटका और मिट्टी के बीच में एक संबंध है कि मटका का अस्तित्व बिना मिट्टी के नहीं हो सकता, तो वो क्या है? तो समवाय कारण है। वही समवाय के बाद क्या आता है? तो कुछ नहीं आता। ये कुल मिला कितने हुए? तो छह हुए। तो ये छह क्या थे पदार्थ? क्या क्या? द्रव्य, गुण, कर्म, सामान्य, विशेष और समवाय। ध्यान दीजिएगा, मैं इसको बहुत विस्तार से नहीं समझा रहा क्योंकि ये हमारे सिलेबस का पार्ट नहीं है, बस एक सामान्य जानकारी जो रखना है उसके लिए मैं आपको ये जानकारी दिया हूं, किसका? इन छह भाव पदार्थ का। अब छह भाव पदार्थ के बाद जो अगला आता है वो क्या आता है? अभाव आता है। बस ये अभाव को आप समझ लीजिए तो ये हमारा टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा यहाँ पर। अब अभाव क्या है? अभाव वैशेषिक दर्शन का सातवां पदार्थ है। जो छह पदार्थ वो भाव पदार्थ थे। अब ये जो पदार्थ जो अभाव है वो क्या है? तो सातवां है। ध्यान दीजिएगा, द्रव्य, गुण, कर्म, सामान्य, विशेष, समवाय, ये सभी निरपेक्ष पदार्थ हैं। किसके? वैशेषिक दर्शन के। बस जो अभाव पदार्थ है वो सापेक्ष पदार्थ, जो सापेक्षता के विधा, जो विचार पर जो आधारित है वही क्या है यहाँ पर? तो अभाव है। अभाव से तात्पर्य यह है कि किसी वस्तु का ना होना ही क्या है? अभाव है। तो किसी वस्तु का किसी विशेष काल में किसी विशेष स्थान पर अनुपस्थित होना ही क्या है? तो अभाव है। अब अभाव को यहाँ पर आप शून्य मत समझ लेना, अभाव शून्य से बहुत क्या है? तो अलग है। अभाव को समझने के लिए न्याय दर्शन में अभाव का दो प्रकार से वर्गीकरण किया है। पहला क्या है? तो संसाग्र भाव, दूसरा क्या है? तो अन्योन्या भाव। तो यहां पर क्या जो संसागर भाव क्या है? तो अब ये देखिए, संसागर भाव मतलब जब एक वस्तु का दूसरे वस्तु में अभाव होता है तो उस अभाव को हम संसागर भाव कहते हैं। उदाहरण, जल में अग्नि का अभाव है, वायु में गंध का अभाव है, या इसको हम ऐसे बोल सकते हैं कि आकाश में जो आकाश है उस आकाश आकाश में रूप का अभाव है, का में खा का अभाव है। तो ये क्या है? तो इसको हम क्या बोलते हैं? तो संसागर अभाव। इसके भी तीन प्रकार होते हैं। पहला क्या? पराग अभाव, दूसरा क्या? ध्वंस अभाव, और तीसरा क्या? अत्यंत अभाव। अब ये प्राग भाव क्या है? तो ध्यान दीजिए, उत्पत्ति के पूर्व कार्य का भौतिक कारण में जो अभाव रहता है उसे प्रागभाव कहा जाता है। जैसे मैं बताता कार्य प्रागभाव प्रतियोगी है। तो कार्य क्या है? तो उत्पत्ति है। कार्य क्या है? निर्माण है। कारण ही कार्य का निर्माण करता है। तो कार्य जो है वो कारण में पहले से उपस्थित नहीं है, तो कार्य कारण में कार्य का क्या था? अभाव था। तो वो क्या है? प्राग भाव। प्राग भाव मतलब कारण में पहले से उपस्थित ना होना, कारण में कार्य का अभाव रहना ही क्या है? तो प्राग भाव है। अगला क्या? ध्वंस अभाव। ध्वंस अभाव क्या है? जब विनाश के बाद किसी चीज का अभाव होता है, मतलब मान लो किसी चीज का निर्माण हुआ, निर्माण के बाद उसका विनाश होना तो है ही, ये सृष्टिवाद हम परमाणुवाद पढ़ेंगे तो हम समझेंगे। मतलब घड़ा का निर्माण हुआ तो वो सृष्टि है, लेकिन घड़ा का जब घड़ा जब नष्ट होता है तो घड़ा नष्ट होने के बाद जब उसके टुकड़े, जब उसका टुकड़ा हमको दिखता है तो टुकड़े में जो घड़े का जो अभाव है वो क्या है? तो ध्वंस अभाव। मतलब विनाश के बाद किसी चीज का जो अभाव होता है उसको हम क्या बोलते हैं? ध्वंस अभाव। ठीक है, ठीक है। तो, तो घड़े के नाश होने के बाद जो घड़े का जो कण है उन कणों में घड़ा का अभाव ही क्या है? तो ध्वंस अभाव है। अगला क्या है? तो अत्यंत अभाव। अब ये अत्यंत अभाव क्या है? तो ये समझ लीजिए, दो वस्तु के संबंध का अभाव जो भूत वर्तमान भविष्य में रहता है वो क्या है? तो अत्यंत अभाव है। उदाहरण, रूप का वायु में अभाव। रूप का वायु में भूतकाल में भी अभाव था, वर्तमान में भी अभाव था और भविष्य में भी अभाव था। शब्द का अग्नि में अभाव, शब्द का भूतकाल में भी अभाव था, किसमें? अग्नि में, वर्तमान में भी अभाव है और भविष्य में भी अभाव होगा। तो इसको हम क्या बोलेंगे? अत्यंत अभाव। ये क्या हो गया हमारा? अत्यंत अभाव। अब जो दूसरा कारण है अभाव का वो क्या है? तो अन्योन्याय भाव। तो ये क्या है ये समझ लीजिए। इसको हम ये बोलते हैं कि जैसे कि जो वस्तु है, दो वस्तु में भिन्नताएं होती हैं। इस अभाव का संके सांकेतिक उदाहरण क्या होगा कि का खा नहीं है। जब एक वस्तु का दूसरे वस्तु में भेद बतलाया जाता है तब अन्योन्याय भाव का प्रयोग किया जाता है। इस अभाव का उदाहरण क्या होगा कि घोड़ा गाय नहीं है, शेर बिल्ली नहीं है, ठीक, या गाय घोड़ा नहीं है। तो ये क्या है? तो अन्योन्याय भाव क्या है? तो अभाव है। तो इस प्रकार से ये क्या था? अभाव था। अभाव को भी हमने दो भागों में बांटा, क्या? संसाग्र भाव और अन्योन्याय भाव। संसाग्र भाव कितने होते हैं? तीन होते हैं, प्राग भाव, ध्वंस अभाव और अत्यंत अभाव। ठीक है, तो इस प्रकार से जो न्याय दर्शन है, न्याय दर्शन में कुल मिलाकर सात पदार्थों की क्या होती है? तो चर्चा होती है। और इन सात पदार्थों को हमने क्या किया? चर्चा किया। बहुत ही मैंने विस्तृत अध्ययन नहीं करवाया क्योंकि मैंने पहले बताया कि ये हमारे सब हमारे सिलेबस का पार्ट नहीं है। हमको थोड़ा बहुत आइडिया होना चाहिए, जानकारी होना चाहिए, क्या पता पूछ ले तो आप लिखने योग्य रहो।
तो ये हमने जानकारी लिया बटोरा किसका, वैशेषिक दर्शन का। हम मैंने वैशेषिक दर्शन से परिचित हुए और हमने ये समझा कि वैशेषिक दर्शन जो है वो पदार्थों की व्याख्या करता है, परमाणु को वो क्या करता है तो स्थापित करता है। और जो अगला जो मेरा वीडियो लेक्चर होगा वो हमारे टॉपिक के अनुसार, टॉपिक में होगा क्या, तो परमाणुवाद। तो हम अगला जो पढ़ने वाले हैं वो परमाणुवाद सृष्टिवाद, मतलब सृष्टि और प्रलय का सिद्धांत हम पढ़ने वाले हैं, theory of creation and destruction of the world. किसके अनुसार, वैशेषिक दर्शन के अनुसार, जो हमारे पीएससी मुख्य परीक्षा के किसमें है तो सिलेबस में है। तो मैं आशा करता हूं कि इस वीडियो के माध्यम से आप वैशेषिक दर्शन से परिचित हुए होंगे, आपको ये दर्शन समझ में आया होगा और इसी प्रकार से आप मेरे से जुड़े रहिए और मेरे इस वीडियो को जितना ज़्यादा आप शेयर करेंगे, लाइक करेंगे, वो मेरे लिए एक क्या होगा तो उपहार होगा। तो मुझे सुनने के लिए धन्यवाद।